हेलो एवरिवन कैसे हैं आप सब आज मैं देखिए आपके साथ इस ब्यूटिफुल कार्डिगन डिजैन की वीडियो शेयर करने वाली हूँ आप इस पैटरन को लेडिस, जैंस या बच्चों के किसी भी परजेक्ट में डाल सकते हैं बहुत सुंदर बहुत प्यारा डिजैन है और बनाने में भी बहुत यादा असान है यह देखने में जितना देखेए यह अलग सा पैटरन है बनाने में यह उतना ही इसी है इसके लिए हमने क्या करना है 5-5 के multiple से फंदे डालने है तीन फंदे हमने extra ले लेने है 5-5 के multiple से फंदे डालेंगे 3 फंदे हम extra ले लेंगे pattern को equal बनाने के लिए तो चलिए, चलिए, जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना, आपने पहले नीचे बोर्डर बना लेना है, बोर्डर बनाने के बाद, इसकी first row सीधी तरफ से देखिये, start होगी, तो first row सीधी तरफ से जैसे मैंने यहां से बनाई है वैसे ही आपको यहां से बना कर बताऊंगी तो इसकी first row सीधी तरफ से पूरी हमारी सीधी बनके आईगी ऐसे यह पूरी row हमने simple सीधी सीधी बना लेनी है बहुत easy pattern है इसमें चार सलाईयां देखिए ऐसे simple डलती है और दो सलाईयों में design आएगा तो पहली row सीधी तरफ से सीधी बना लेंगे second row उल्टी तरफ से पूरी हमारी उल्टी बनके आएगी यह row ऐसे ही उल्टी उल्टी बना लेंगे अब थर्ड row सीधी तरफ से हमने पूरी सीधी बना लेनी है थर्ड row भी सीधी सीधी बना लेंगे fourth row उल्टी तरफ से पूरी उल्टी बना लेंगे इच में चार सलाइया हमारी ऐसे ही बनेगे सीधी तरफ से दो सीधी और उल्टी तरफ से दो उल्टी अब देखिए फिफ्ट row सीधी तरफ से पहले फंदे को आप उतारिए चाहे सीधा बना लेंगे यह हमारा एस्टिच का फंदा है उसके बाद हमने क्या करना है देखिए यह एक, दो, तीन, चार, पांच पांच में और छटे फंदे के बीच में देखिए पांच और देखिए यह पांच फंदे इधर होगे यह छटा फंदा है इसके बीच में यहाँ पर यह एक, दो, तीन, चार, चोथे होल में हमने फोर्थ होल में देखिए चोथे होल में हमने ऐसे सलाई को डालना है और यहाँ से लूब बना लेना है इसे ना तो बहुत ज़्यादा टाइट करना है ना ही धीला फिर उसके बाद इसके नेक्स्ट यहां थर्ड होल में डालेंगे यहां से एक लूब बना लेंगे ऐसे फिर एक फंदा सीधा फिर से इससे नेक्स्ट में डालेंगे एक लूब बना लेंगे ऐसे और ये एक फंदा सीधा बना देंगे फिर से इसमें डालेंगे नेक्स्ट में एक लूब बना लेंगे फिर ये एक फंदा सीधा ठीक है? फिर से यहां पर इस होल में डालेंगे एक लूब बना लेंगे ये पांचवा फंदा भी सीधा यह पांच फंदे थे हमारे अब हमारे यह दस फंदे हो गए इसी पैटरन को हमने रपीड करते जाना है फिर से एक दो तीन चार पांच पांच में और छटे इन दोनों के बीच में देखी इन दोनों के फंदों सब्सक्राइब इस के बीच में जो ये वाली स्पेस है अब यहां पर हमने फोर्थ होल में ऐसे सलाई को डालना है निकाला और इस फंदे को सीधा बना लेंगे ठीक है फिर नेक्स्ट में डालेंगे बनाएंगे इस फंदे को सीधा बना लेंगे पांच फंदे हैं, हमारे ये 5 लूप हमने बनानी हैं, इसमें डाला, बनाया, एक फंदा सीधा, इसमें नेक्स्ट में डाला, लूप निकाला, ये फंदा हमारा सीधा, फिर इससे नेक्स्ट में यहां पर डालेंगे, और ये वाले फंदे को सीधा बना लेंगे, ऐसे, ये पै तीन, चार, पांच, ठीक है, पांच फंदे हो गए हमारे, ये पांच फंदे इधर, ये छटा फंदा है, यहाँ पर बीच में जो देखे, ये वाली स्पेस है न, ये वाली, इसमें, ये फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फॉर्थ, ऐसे, फॉर्थ में डालेंगे, यहाँ से लूप बना लेंगे, फिर ये वाला फंदा सीधा बनाएंगे, फिर से थर्ड में डालेंगे, लूप बनाएंगे, सेकंड फंदे को भी सीधा, फिर यहाँ पर डालेंगे, दूसरे फंदे में, एक फंदा सीधा, नेक्स्ट में डालेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे, अब ये एक फंदा हम सीधा बना देंगे ऐसे ऐसे ही देखिए डिजाइन को हमने रिपीट करते जाना है तो एक दो तीन चार पांच अब ये फिर से यहां पर देखिए एक दो तीन चार पांच यहां पर डालेंगे इसी पैटरून को रिपीट करेंगे फॉर्थ होल में डाला एक फंदा सीधा बना लिया फिर थर्ड में डाला लूप बनाया ऐसे एक फंदा सीधा बना दिया फिर डाला secondo में एक लूब बनाया फंदा सीधा फिर ऐसे first में डालेंगे एक लूब बनाएंगे एक फंदा सीधा उसके बाद इन दो फंदों के बीच में यहां पर hole में डालेंगे बनाएंगे और इस फंदे को भी सीधा बना देंगे ऐसे अब last वार एक, दो, तीन, चार, पांच यहां पर एक, दो, तीन, चार एक, दो, तीन, चार ऐसे होल में डाला इसी पैटरन को रिपीड कर लिया यह डिजाइन हमारा दो कलर से भी बन सकता है अगर आप सब बोलोगे तो मैं दो कलर से भी आपको बना कर दिखाऊंगी आप चाहे दो से चाहे मल्टी से बना लीजिएगा मैं दो कलर से आपको बना कर दिखाऊंगी यह पैटरन ऐसे ही हमने पांच फंदे हैं हमारे देखिए पांच वारे ऐसे ही लूप निकालनी है लास्ट में हमारे पास ये एक फंदा सीधा जे एस टिच का फंदा जिसे सीधा ही बना दूँगे ये रो बनकर कंप्लीट होती है अब हमने देखे उल्टी तरफ से क्या करना है पहले एस टिच के फंदे को हम उल्टा बनाएंगे फिर ये एक्स्ट्रा फंदा था हमारा एक चीसे उल्टा बनाया अब पूरी स्लाई में हमने दो का एक, दो का एक करते जाना है ऐसे दो फंदों को एक साथ स्लाई में लेंगे, दोनों का एक कर देंगे फिर से एक ये फंदा, एक ये, दो का एक फिर से एक ये, एक ये, दो का एक फिर से दो का एक पूरी रो ऐसे ही बनाकर हम complete कर लेंगे अब यहां पर pattern तो हमारा same यही है देखे लेकिन इसकी जगा छेज हो जाएगी जैसे इन दोनों के बीच में यहां पर डलेगा उसके लिए पहले चार सलाईयां हमें ऐसे ही simple बनानी होंगी सीधी तरफ से सीधी फिर उल्टी फिर सीधी तरफ से सीधी फिर उल्टी यह चार रो पहले हम बना लेते हैं फिर आगे दिखाते हैं आपको pattern की 10 सलाईयां complete हो गई हैं अब हमारे 11th रो सीधी तरफ से दिखे पहले तो हमने एक फंदा आपना यह stitch का बनाया था उसके बाद सीधा ये लूप वाला पैटरन डाल दिया था लेकिन अब हमने क्या करना है यहाँ पर तीन फंदे सीधे हमना लेने हैं एक, दो और ये तीन ये टोटल हमारे चार फंदे सीधे होगे ठीक है अब यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पांच यहां पर पांच फंदे छोड़ कर हमने यहां पर अपना पैटरन डालना स्टार्ट करना है तो एक, दो, तीन, चार यहां से एक लूप बनाई, फिर इस फंदे को सीधा यह आगे सेम वैसे ही डलेगा जैसे मैंने आपको फेले बताया है यहां पर डालाई, एक लूप बनाई और इस फंदे को सीधा बना दिया पैटरन बहुत एजी है थोड़ा सा धिहान देकर आपको बनाना होगा बस इससे सीधा बनाया, फिर यहां पर डालना इससे सीधा बनाया सेम उसी पर सीजर से देखिए ये बनेगा सेम उसी तरीके से कोई मुश्किल नहीं है बिल्कुल वैसे ही बनता जाएगा अब फिर से एक, दो, तीन, चार, पांच ठीक है? पांच फंदे होगे, ये चटा फंदा हमारा अब यहां पर देखिए, एक, दो, तीन, चार यहां पर चोथे में डालेगे उसी मैथर से बस हमने बनाते जाना है सिरफ इतना ध्यान रखना है कि पहले हमने चार सलाईयां जब बनाई थी तो पांच फंदा सीधा बनाने के बाद शुरू कर दिया था अब यहां पर एस्टिच का फंदा एक बनाने के बाद हमने देखिए, यह एक, दो, तीन फंदे बनाए है फिर यह लूप वला पैटरन डाला है सिरफ आपने इस बाद का धियान रखना है और आपका डिजाइन यह चलता जाएगा तो देखिए, जब हमने यहां पर यह लूप का पैटरन डाला है तो देखिए, यहां पर आगया यह सेंटर में, ऐसे ठीक है? अब यह लूप बनाई, इस फंदे को सीधा बना दिया फिर से नेक्स्ट में डालेंगे बस होल में, लूप बनाएंगे फिर एक फंदा सीधा बना देंगे फिर नेक्स्ट में डालेंगे, एक लूप बनाएंगे यह एक फंदा सीधा बना देंगे फिर से नेक्स्ट में डालेंगे बस अगले होल में डालते जाना है, आपने सलाई को लूप बनाना है एक फंदा सीधा बना लेना है और फिर से एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच के बाद ये एक, दो, तीन, चार, चोथे में डाला, यहां से, तो ये मैं बना लेती हूँ थोड़ा सा फिर दिखाती हूँ आगे आपको, लास्ट में देखे, ये हमारे पास चार फंदे बचेंगे, जैसे स्टार्टिंग में थे न, चार फंदे, वैसे ही लास्ट में बचेंगे इन चार फंदों को आपने सीधा ही बना देना है, तीन, चार, अब उल्टी तरफ से देखिए, पहले चार फंदे ये उल्टे बना देंगे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे बनाए, उसके बाद देखिए एक ये फंदा, ये एक लूप वाला फंदा, अब ये सार फंदों को हमने दो का एक, दो का एक ऐसे करते जाना है, बस, सिंपली दो फंदों को लेंगे स्लाई में, दो का एक, दो फंदों को लेंगे स्लाई में, दो का एक, दो फंदों को लेंगे स्लाई में, दो का एक, ऐसे ही हमने बनाते जाना है, लास्ट में हमारे पास यह 4 फंदे बचेंगे जीने हमने उल्टा ही बना लेना है ठीक है देखे 12 रो का हमारा यह पैटरन है और यही पर बनकर कंप्लीट होता है इनि 12 रो को आपने रपीट करते जाना है अब यहाँ पर देखे यह स्टेच भी होता है कोई ऐसी बात नहीं की खीचा-खीचा बनेंगा यह कुछ भीजसे ऐसे स्ट्रेक्च होता है बहुत अच्छा पैटेञ बनता है कि जब हम इसे बनाते हैं हम आइसा लगता है कि कहीं यह तीरचा जा डिजाइन लेकिन ऐसा कुछ नहीं है बहुत बड़िया ये डिजाइन बनता है ऐसे ठीक है तो आप इसे जरूर बनाईएगा और अगर आपको यह मेरी वीडियो अच्छी लगी हो बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें वीडि तो आप से नेक्स्ट वीडियो में बढ़ाई